इस कहानी के शुरू में हम देखते हैं एक प्यारी सी लोकेशन। ये गांव काफी हरा भरा था। इसी गांव में रहता था वॉर। उसे शौक था पक्षियों को देखने का और उनको समझने का। वो अपनी पत्नी टाइन के साथ छोटे से घर में रहता था। इसी बीच एक दिन उसको एक आवाज आती है। वो देखने जाता है तो एक छोटा सा जीव होता है। उसे समझ नहीं आता कि ये इंसान का बच्चा है या पक्षी का, पर जो भी था ये बच्ची काफी ज्यादा प्यारी थी, इसलिए वॉर उसे अपने साथ ले जाता है और उसको अपनी पत्नी को दिखाता है। इन दोनों को ही समझ नहीं आता कि आखिर किसका बच्चा है। उस बच्चे को जल्दी से एक छोटी सी टोकरी में रखते हैं। वो देखते हैं इस बच्चे के पास हाथ नहीं है, उसकी जगह उसके पास पंख है। टाइन कहती है कि उन्हें पुलिस को बताना चाहिए, पर वॉर ऐसा करने से मना करता है। वो कहता है क्या पता इसके माँ बाप आ जाएं। इसी बीच उसे रियलाइज होता है कि उसकी पत्नी टाइन इस बच्चे से काफी अटैच हो गई है। इन दोनों के पास अपना बच्चा नहीं था, इसलिए डिसाइड करते हैं कि ये दोनों इस छोटी सी बच्ची को पालेंगे और इसका नाम था विगैल्टिच। ये दोनों उसके लिए सामान लाते हैं क्योंकि वो काफी छोटी थी। उसे टॉयज के कपड़े दिए जाते हैं और एक दिन वो उसे शहर ले जाते हैं। शहर में सब लोग देखते हैं कि इनकी बेटी काफी ज्यादा छोटी है। ये दोनों सबको बताते हैं कि उसे अडॉप्ट किया गया है और देखते ही देखते समय गुजरता है। विगैल्टिच थोड़ी बड़ी हो गई थी। वो चलने के साथ साथ उड़ना भी सीख रही थी। उसकी जिंदगी काफी अमेजिंग थी और काफी ज्यादा जल्दी वो काफी ज्यादा बड़ी हो गई थी। इसी बीच टाइन चाहती थी कि उसकी जिंदगी नॉर्मल बच्चों की तरह हो। वो उसे मैनर सिखाने की काफी कोशिश करती है। वो उसे कहती थी ये मत करो, वो मत करो और ये सब चीजें। वो उसे बोलना सिखाती है, पर विगैल्टिच अच्छे से बोल नहीं पाती। टाइन अपने पति से कहती है कि मुझे इसकी काफी फिक्र है। उसका पति कहता है कि ज्यादा टेंशन की जरूरत नहीं है क्योंकि आखिरकार वो एक पक्षी है। टाइन उसे खाना सिखाने की कोशिश करती है, पर विगैल्टिच उसकी एक नहीं सुनती थी। उसका जैसा मन था वो वैसा ही करती थी और टाइन को उसकी काफी टेंशन रहती थी। इसके बाद एक दिन वो उसे अपने साथ बाहर ले जाती है। इसी बीच विगैल्टिच चाहती थी अपने पंख फड़फड़ाना, इसलिए टाइन उसे वॉशरूम ले जाती है। वो कहती है जो भी करना है अंदर करो, तुम सबके सामने ऐसा नहीं कर सकती वरना तुम्हें मुझसे दूर ले जाएंगे। पर इसी बीच विगैल्टिच टाइन को छोड़कर उड़ जाती है। उसे बाहर से काफी सारे पक्षी दिखे थे और वो उनके साथ चले गई थी। इसके बाद टाइन वॉर को सब बताती है कि उनकी बेटी उनसे दूर चले गई है। उन्हें उसकी काफी फिक्र थी। वहीं विगैल्टिच को उड़ना नहीं आता था। इसी बीच वो गिर जाती है और सीधा एक घर में घुस जाती है। इसी बीच ये दोनों विगैल्टिच को ढूंढने निकल पड़ते हैं। दूसरी तरफ विगैल्टिच एक छोटी बच्ची के घर में होती है। ये छोटी सी बच्ची उससे बात करने लगती है। वो अपने पापा के साथ रहती थी। उसके पापा काम में काफी बिजी रहते थे और वो उसे टाइम नहीं दे पाते थे, इसलिए उसे विगैल्टिच के आने की काफी खुशी थी क्योंकि उसके पास एक दोस्त था। इसी बीच उसके पापा आते हैं। वो जल्दी से अपने दोस्त को छुपा देती है। उसके पापा उससे कहते हैं कि मैं थोड़ी देर के लिए बाहर जा रहा हूँ। वही वॉर और टाइन दोनों शहर में आ गए थे। ये अपनी तलाश को शुरू करते हैं। ये लोगों से सवाल जवाब करते हैं पर किसी को कुछ पता नहीं होता। वही ये छोटी बच्ची विगैल्टिच को लेके बाहर की ओर आती है। ये डिसाइड करते हैं कि रात को पेड़ के पास रहेंगे। विगैल्टिच उड़ सकती थी, इसलिए वो काफी ऊपर चली जाती है और ये छोटी बच्ची नीचे ही सो जाती है। वहीं टाइन और वॉर दोनों होटल में रूम बुक करना चाहते थे पर इनको रूम नहीं मिलता, इसलिए डिसाइड करते हैं कि पार्क में ही सो जाएंगे। और सुबह जब ये उठते हैं ये देखते हैं उसी पेड़ में से एक छोटी सी बच्ची उतर रही है। ये छोटी बच्ची उन्हें बताती है कि इस पेड़ पर उसकी दोस्त भी है और उसकी दोस्त एक चिड़िया है, वो उड़ सकती है। तभी इन दोनों को रियलाइज होता है कि छोटी बच्ची विगैल्तिश की बात कर रही है, पर कोई फायदा नहीं होता क्योंकि विगैल्तिश वहाँ से जा चुकी थी। ये देखकर उस छोटी बच्ची को काफी दुख होता है, इसलिए वो डिसाइड करती है कि वो आगे का सफर इन दोनों के साथ तय करेगी। वो विगैल्तिश को ढूंढना चाहती थी। वही विगैल्तिश आसमान में उड़ रही थी, उसे काफी मजा आ रहा था, पर तभी वो फिर से गिर जाती है और नीचे खड़े लोगों को लगता है कि ऊपर एक छोटा सा बच्चा फंसा हुआ है, इसलिए काफी सारे लोग आते हैं और कुछ पुलिस भी आती है। उसे बचाने इस शहर का सबसे काबिल पुलिस वाला जाता है, पर उसके ऊपर जाने से पहले विगैल्तिश वहाँ से जा चुकी थी। इस पुलिस वाले को ऐसा लगता है कि छोटे बच्चे को एक वल्चर उठाकर ले गया और ये चीज न्यूज में आ गई थी। वॉर को रियलाइज होता है कि शायद ये विगैल्तिश की बात कर रहे हैं, इसलिए वो सबसे पूछताछ करते हैं और सीधा उस पुलिस वाले के पास जाते हैं। वो पुलिस वाला काफी सैड था क्योंकि उसके हिसाब से वो उस छोटी बच्ची को बचा नहीं पाया, पर ये दोनों उसको सच बताते हैं। वो कहते हैं उस बच्चे के पास पंख है और वो इन दोनों की बेटी है। उस पुलिस वाले की कोई गलती नहीं थी। इसके बाद पुलिस वाला डिसाइड करता है कि वो इस सफर में इन तीनों का साथ देगा। वही विगैल्तिश एक जंगल में थी और ये तीनों भी उसके आसपास थे। इस बीच विगैल्तिश के आसपास कुछ लोग शिकार कर रहे थे और गोली चलने की आवाज ये सब सुन लेते हैं। ये सब लोग उस आवाज का पीछा करते हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि शायद विगैल्तिश एक कुएं में गिर गई, पर उन्हें वो नहीं मिलती। इसके बाद इनको फ्रेश होना था, इसलिए एक होटल में जाते हैं। इस बीच उस छोटी बच्ची का एक दोस्त बन जाता है। ये काफी देर तक काफी सारी बातें करते हैं, पर तभी बारिश शुरू होती है, इसलिए इनको वापस रूम में आना पड़ता है। वो छोटा सा बच्चा भी अपने रूम आ जाता है, पर तभी उसे शोर आता है। वो देखता है उसके बेड के नीचे कोई है, इसलिए वो अपने दोस्त को बुलाता है, पर तभी उस छोटी बच्ची को रियलाइज होता है कि ये तो विगैल्तिश है। फाइनली वो उसको मिल गई थी और सुबह होते ही वो वॉर के पास जाती है। वो इन दोनों को सब बताती है, पर जैसे ही दोनों उसके पास आते हैं विगैल्तिश फिर से वहाँ से जा चुकी थी। अब इन्हें आगे की तरफ जाना था, पर जाते जाते वो छोटी बच्ची टाइन को बताती है कि उसे उनके साथ नहीं आना है। उसकी इस लड़के के साथ दोस्ती हो गई थी, वो कुछ देर उसके साथ ही रहना चाहती थी। वो वादा करती है कि बाद में वो अपने पापा के पास वापस चले जाएगी। इसके बाद ये तीनों उसे ढूंढ रहे थे। ये पुलिस वाला काफी सैड होता है। वो कहता है मैंने अपनी जिंदगी में सबको बचाया पर इस छोटे बच्चे को नहीं बचा पा रहा। पर टाइन के पास उसकी बातें सुनने के लिए वक्त नहीं था, इसलिए वो आगे की ओर निकल जाती है। उसका पति उसके पीछे आता है, उसे समझाता है कि इन्हें वापस जाना चाहिए, इन्हें अपने घर जाना होगा। दूसरी तरफ उस पुलिस वाले को विगैल्तिश मिल जाती है। वो एक पेड़ में फंसी हुई थी, वो उसे आजाद कर देता है और बचा लेता है। फाइनली उसका मोटिव पूरा हो गया था और सुबह वो पुलिस वाला इन दोनों को सब बताता है कि कैसे उन्हें उनकी बेटी मिली थी और वो फिर से उड़ गई है। ये दोनों डिसाइड करते हैं एक आखिरी बार ये उसके पीछे जाएंगे, इसलिए तेजी से ये दोनों उसका पीछा करते हैं। पर विगैल्तिश काफी दूर जा चुकी थी, उसके पीछे जाने का कोई रास्ता नहीं था।
इसलिए अब वापस जाने के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं था। पर विज्ञातिश काफी स्ट्रगल कर रही थी। वो पानी में गिर जाती है और तभी इन दोनों की बस पे आ जाती है। पर तभी वॉर को चिल्लाने की आवाज आती है। उसे रियलाइज होता है कि विज्ञातिश फिर से खतरे में है, इसलिए ये दोनों उसे बचा लेते हैं। विज्ञातिश को इन दोनों को देखकर काफी अच्छा लगता है। ये दोनों उसे वापस घर ले आते हैं। काफी टाइम तक ये उनके साथ रहती है। इनका परिवार फिर से पूरा हो गया था। टाइन विज्ञातिश को एक्सेप्ट कर चुकी थी। उसे उसकी सारी आदतें मंजूर थी। उन दोनों को लगता है कि सब कुछ अच्छा हो गया है। पर इसी बीच एक दिन रात को विज्ञातिश उड़ने की कोशिश करती है। टाइन उसे रोकना चाहती थी। उसे समझ नहीं आता कि वो ऐसा क्या कहे कि वो उड़ने की कोशिश ना करे। पर इन दोनों को ही रियलाइज हो गया था कि एक पक्षी को जाना होता है, उसे हमेशा घोंसले में नहीं रख सकते। इनफैक्ट इस जिंदगी में एक न एक दिन सबको जाना होता है। इसलिए ये डिसाइड करते हैं कि विज्ञातिश को जाने देंगे और याद रखेंगे उसके साथ बिताए हुए अच्छे पल। इसलिए अगली सुबह ये दोनों उसे अलविदा कहते हैं। इन दोनों को उसके जाने का काफी गम था, पर साथ ही खुशी थी कि विज्ञातिश के आगे उसकी पूरी जिंदगी पड़ी है एक्सप्लोर करने के लिए और अच्छे से जीने के लिए। इसी के साथ इस कहानी का अंत होता है। मेरी आपसे फिर से मुलाकात होगी एक और नई कहानी के साथ।